सभी प्यारे छात्रों का एक बार फिर से स्वागत है और प्रश्नावली 3.1 में आगे बढ़ते हुए आज हम इसका दूसरे का पहला सवाल हल करना सीखेंगे। लेकिन पहले ये जानेंगे कि ये दूसरा सवाल आखिर कह क्या रहा है। इसमें दिया गया है कि अनुपातों ए वन बटे ए टू, बी वन बटे बी टू और सी वन बटे सी टू की तुलना कर ज्ञात कीजिए कि निम्न समीकरण युग्म द्वारा निरूपित रेखाएं एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करती हैं, समांतर हैं अथवा संपाती हैं। अब कई बच्चों को यहाँ पे A one A two, B one B two और सी वन सी टू ये समझ में नहीं आ रहे होंगे। तो देखो, इनको बहुत आसानी से पहले समझ लो। हमें कोई भी रैखिक समीकरण दिया रहता है, जैसे ये दिया गया है, तो इसी को लिख लेते हैं, पाँच एक्स माइनस चार वाई धन आठ बराबर जीरो, और दूसरा दिया गया है सात एक्स माइनस या प्लस छः वाई माइनस नौ बराबर जीरो। ये दो चर वाले रैखिक समीकरण युग्म हमें दिए रहते हैं, इन्हीं में छुपे रहते हैं A one B one C one और A two B two C two. अब आप बोलोगे सर कहाँ छिपे रहते हैं? देखो काफी सिंपल है। पहले समीकरण में आपको ये मिलेगा ए वन जो x के आगे लिखा रहेगा, यानी x का गुणांक रहेगा वो ए वन रहेगा, और y का जो गुणांक रहेगा चिन्ह सहित वो रहेगा आपका बी वन, और जो अचर पद रहेगा चिन्ह सहित वो रहेगा आपका सी वन। ठीक है, तो ए वन का मान कितना है पाँच, बी वन का मान कितना है माइनस चार, और सी वन का मान कितना है प्लस आठ। तो A two B two C two तो अब आप बता ही दोगे, बिल्कुल दूसरे समीकरण में होते हैं A two B two C two. X के आगे जो लिखा है ये कहलाता है ए टू, जो बाई के आगे लिखा रहता है चिन्ह सहित वो कहलाता है बी टू, और जो अचर पद होता है उसे कहते हैं सी टू। तो A one A two B one B two और सी वन सी टू देख के घबरा नहीं जाना, बिल्कुल सरल होता है। हम कोई भी रैखिक समीकरण युग्म में बता सकते हैं। जैसे अगर यहाँ पे इस तरीके से समीकरण दिया गया है दो एक्स धन तीन वाई बराबर ग्यारह और छः एक्स धन पाँच वाई बराबर तेईस, ये दिया गया है। तो क्या इसमें बता पाओगे? बिल्कुल भी जल्दबाजी नहीं करनी। कई बच्चे यहां पे गलती कर देंगे और कहेंगे कि x के आगे जो लिखा है वो a1 है, y के आगे जो लिखा है वो b1 है और ये वाला c1 है। लेकिन नहीं, हम a1 b1 c1 और a2 b2 c2 ये तब तक नहीं बता सकते जब तक हमारे जो समीकरण युग्म है ना, इनके बराबर में जीरो ना हो। देखो इसका हमने बता दिया था क्योंकि इसके बराबर में क्या था, जीरो, इसके भी बराबर में क्या था, जीरो, तो हमने आसानी से बता दिया था। लेकिन जो यहां पे एग्जाम्पल लिए गए हैं इसके बराबर में तो जीरो है ही नहीं, तो पहले हमें इसको व्यवस्थित करना होगा और बराबर में इसके जीरो करना होगा। तो देखो दो एक्स, पहले वाले को हम ज्यों का त्यों लिखेंगे दो एक्स धन तीन वाई, और ये जो ग्यारह है ना इसका पक्षांतर कर लेंगे तो प्लस का ग्यारह है, बराबर के इस तरफ आएगा तो माइनस का ग्यारह हो जाएगा। अब बराबर में क्या बचेगा, कुछ भी नहीं, तो जीरो लगा सकते हैं। ये बनेगा हमारा समीकरण एक। इसी तरीके से इस तेईस का भी पक्षांतर कर लो तो छह एक्स धन पांच वाई माइनस तेईस बराबर जीरो, ये बनेगा अपना समीकरण दो। अब समझना, मतलब बराबर में जीरो होगा। अब तुम आराम से बता सकते हो कि ये ए वन है, ये बी वन है और ये सी वन है, है ना, और ये ए टू है, ये बी टू है और ये सी टू है। ठीक है, तो बराबर में जीरो रहेगा तभी। अब कई बच्चे क्वेश्चन करेंगे कि सर बराबर में जीरो क्यों होना चाहिए, है ना। देखो एक्चुअली में होता क्या है कि हम व्यापक समीकरण से अपने दिए गए समीकरणों की तुलना करते हैं। जैसे हमारे व्यापक समीकरण होते हैं ए वन एक्स धन बी वन वाई धन सी वन बराबर जीरो, ये एक व्यापक समीकरण होता है, इसे हम समीकरण एक कहते हैं। और दूसरा होता है ए टू एक्स धन बी टू वाई धन सी टू बराबर जीरो, ये भी एक व्यापक समीकरण ही होता है। तो इन दोनों से इन दोनों की तुलना करोगे तो इन इन दोनों के बराबर तो जीरो है ना, और इनके बराबर जीरो नहीं था तो तुलना हो ही नहीं सकती जब तक बराबर ना हो। तो पहले इनके बराबर में जीरो लेके आओ, तो पक्षांतर करके हम क्या कर सकते हैं, जीरो लेके आ सकते हैं। जैसे हमने प्लस के ग्यारह को इस तरफ लेके आ गए तो माइनस का ग्यारह हो गया, प्लस के तेईस को ले आए तो माइनस का तेईस हो गया। अब बराबर में क्या आ गया, जीरो, बराबर में क्या आ गया, जीरो। अब जैसे ही बराबर में जीरो आता है तो हम अपने व्यापक समीकरण, इनका नाम क्या है बेटा, व्यापक समीकरण, तो हम व्यापक समीकरण से तुलना कर सकते हैं। अब कोई दिक्कत नहीं है। तो क्या होता है, पहले समीकरण की तुलना पहले समीकरण से करके देख लो। देखो x लिखा है तो ये भी x है, तो a1 का मान कितना हो गया, दो, आप समझे ना खेल पूरा। ये देखो बाई है तो बाई है तो बी वन का मान कितना हो गया तीन, सी वन तो पूरा का पूरा कहलाता है जो कि माइनस ग्यारह है। इसी तरीके से देखो दूसरे समीकरण में x है तो x है तो ए टू का मान कितना है, देखो छह है ना। देखो ये बी टू का मान कितना है पांच है और सी टू का मान कितना है माइनस तेईस। इतना सरल होता है। तो ये मैंने पूरी कहानी बताई कि ये ए वन ए टू आखिर आ कहां से रहे हैं और इनके मान हम कैसे बता सकते हैं, कब बता सकते हैं। जब तक बराबर में जीरो ना हो तब तक A one B one C one और A two B two C two नहीं बता सकते। क्लियर हुआ ना? चलो अब देखो मैं आपको सिखाता हूं पहला सवाल। अब पहले सवाल में बहुत ही अच्छा A one B one C one और A two B two C two क्यों निकालना जरूरी है और इसके बाद हम कैसे बता सकते हैं कि जो रेखाएं होंगी वो प्रतिच्छेदी होंगी या फिर समांतर होंगी या फिर संपाती होंगी। देखो मैं इस, इसका भी आपको थोड़ा सा बता देता हूं। अगर अपने सवाल में हमने देखो हमने ए वन निकाल लिया, पहले थीम पकड़ो ताकि हर प्रकार का सवाल कर सको। हमने बी वन निकाल लिया और हमने सी वन निकाल लिया। इसी तरीके से हमने ए टू निकाल लिया, हमने बी टू निकाल लिया और हमने सी टू निकाल लिया। मान लो समीकरण से हमने ये तो हम कर सकते हैं, ये तो निकाल सकते हैं ना, अभी समझा आपने। अब हम क्या करेंगे कि ए वन के बटे ए टू लिखेंगे, ए वन बटे ए टू और ए वन का जो कुछ भी मान होगा उस मान के बटे ए टू का मान रखेंगे और जो उत्तर आएगा वो निकल आएगा ए वन बटे ए टू। इसके बाद हम बी वन बटे बी टू निकालेंगे, बी वन बटे बी टू, उसका भी कुछ मान आएगा, बी वन का मान आएगा फिर बटे बी टू का मान आएगा, तो ये दोनों के मान आ गए। अब अगर ये दोनों बराबर हैं तो तो कोई बात नहीं, अगर ये दोनों बराबर नहीं है तो हम क्या लिख सकते हैं कि ए वन बटे ए टू जो है उसका मान बराबर नहीं है बी वन बटे बी टू के मान। अगर सवाल में हमें ऐसा मिला तो ये हम लिख सकते हैं। तो एक तो ये कंडीशन हो सकती है, या फिर कभी कभी होगा क्या कि हम सी वन बटे सी टू भी निकाल लेते हैं, क्योंकि ये दोनों बराबर होते हैं तो हम आगे बढ़ जाते हैं और सी वन बटे सी टू निकालते हैं और वो हो सकता है बराबर ना हो, ये दोनों तो बराबर हो लेकिन तीसरा ना हो। जैसे ये तीन बटे दो आ गया, मान लो ये भी तीन बटे दो आ गया, लेकिन ये एक बटे पाँच है, तो ये दोनों तो बराबर हैं लेकिन ये बराबर नहीं है। तो हम लिखते हैं कि ए वन बटे ए टू बराबर तो है बी वन बटे बी टू के, लेकिन बराबर नहीं है वो सी वन बटे सी टू के, ऐसा हम लिख सकते हैं। तो इससे क्या होगा, एक नए प्रकार की कंडीशन बनेगी। और तीसरी कंडीशन और होती है कि हो सकता है कि ये तीनों बराबर हों, तो ये भी तीन बटे दो हो, तो ये तीसरी कंडीशन है कि ए वन बटे ए टू बराबर होगा बी वन बटे बी टू के और बराबर होगा सी वन बटे सी टू की। ये तीसरी कंडीशन है। तीनों कंडीशन के लिए अलग अलग शर्तें होती हैं ग्राफ में, मैं आपको एक एक करके दिखाता हूं। सबसे पहले अगर ए वन बटे ए टू बराबर नहीं है बी वन बटे बी टू के, तो इसके लिए ग्राफ में एक प्रॉब्लम होती है, मैं आपको दिखा देता हूं वो वाली चीज। ये देखिए, अगर ए वन बटे ए टू बराबर नहीं है बी वन बटे बी टू, तो हम बिना ग्राफ खींचे ही बता सकते हैं कि उनकी रेखाएं आपस में टकराएंगी और उनका अद्वितीय हल होगा। और रेखाएं अगर एक बार भी मिलती हैं तो वो संगत रेखाएं कहलाती हैं। अगर एक बार भी मिलती हैं ना तो वो संगत रेखाएं कहलाएंगी। देखो, हमें इस समीकरण में ग्राफ भी नहीं खींचना पड़ा और हम बता सकते हैं उसके ए वन बी वन और A two B two C two के मान से ही बता सकते हैं। मतलब बताओ, हम ये मान निकाल लेंगे तो हम एज्यूम कर लेंगे कि ए वन बटे ए टू बराबर है बी वन बटे बी टू के नहीं, ठीक है, तो हम बता सकते हैं। तो ये पहला केस है, अगर ऐसा आया तो हम समझेंगे कि अद्वितीय हल है, रेखाएं संगत हैं। इसके अलावा अगर इस तरीके से आ गया कि तीनों बराबर हो गए, कि ए वन बटे ए टू बराबर है बी वन बटे बी टू के और बराबर है सी वन बटे सी टू के, तो एक रेखा के जस्ट ऊपर से दूसरी रेखा जा रही होगी, मतलब संपाती रेखाएं प्राप्त होंगी, ग्राफ खींचने की जरूरत नहीं है, ऊपर से ही बता दोगे। और बता दोगे कि इसके अनेक हल होंगे। अनेक हल क्यों होंगे? क्योंकि हर पॉइंट पे टच कर रही है एक रेखा दूसरी रेखा को। अगर एक पॉइंट पे टच करती है तो एक हल होता है, तो अनेक पॉइंट पे टच करेगी, एक के ऊपर एक रखी है तो अनेक हल होंगे, जिसे संगत रेखाएं कहते हैं। संगत का मतलब मिलना। क्या दो रेखाएं कहीं भी मिल रही हैं? तो ये तो हर जगह मिल रही हैं, ये एक पॉइंट पे मिली थी तो ये भी संगत है। लेकिन ये देखो, ये कहीं नहीं मिल रही हैं, ये समांतर रेखाएं तो ये कहीं नहीं मिलेंगी, तो इन्हें हम कहते हैं असंगत। और ये कब होता है? जब ए वन बटे ए टू बराबर तो हो बी वन बटे बी टू, लेकिन तीसरा गेट बंद हो, यानी बराबर नहीं हो सी वन बटे सी टू के, तो ये कोई भी हल नहीं होता। ये तीनों शर्तें आपको बेटा बहुत अच्छे से याद कर लेनी है। ये तीनों शर्तें आप तीनों का स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो। ये देखो, तो इसका मतलब ये होता है कि आपको थोड़ा बहुत नॉलेज होना चाहिए इस सवाल को करने से पहले। चलिए अब मैं सवाल कराता हूँ। पहला सवाल आपको बेसिक तो मैंने पूरा ही बता दिया है, अब सवाल अच्छे से समझ में आएगा। देखो, तो यहाँ पे हम हेडिंग डालेंगे दिए गए समीकरण युग्म, और इसके बाद हम पहला समीकरण लिख लेते हैं पाँच एक्स माइनस चार वाई धन आठ बराबर जीरो। इसे अब हम समीकरण एक व दो बना सकते हैं, क्योंकि बराबर में जीरो है तो हम समीकरण एक बना सकते हैं। नीचे वाला लिखेंगे सात एक्स प्लस छः वाई माइनस नौ और बराबर जीरो। इसको हम समीकरण दो बना सकते हैं। समीकरण तब तक नहीं बनाना जब तक बराबर में जीरो ना हो। अगर आपको A one B one C one और A two B two C two निकालने हैं तो, तो ध्यान रखना है, बराबर में जीरो है तो ही समीकरण बनाओ। अब यहाँ पे एक भाषा लिखनी है जो आपको हर सवाल में लिखनी है, तो इसको आप याद भी कर सकते हो। क्या लिखोगे? देखो मैंने भी याद करी थी कि समीकरण एक व दो की तुलना। अब हम तुलना करते हैं तो डायरेक्ट मान नहीं लिखना है। वैसे हम बता सकते हैं कि ये ए वन का मान है पाँच, बी वन का मान है माइनस चार और सी वन है आठ, लेकिन वो तरीका ठीक नहीं है, बोर्ड में हमें सब कुछ लिखना होता है। तो लिखेंगे समीकरण एक व समीकरण दो की तुलना व्यापक समीकरण।
नीचे लिखेंगे व्यापक समीकरण होते हैं ए वन एक्स धन बी वन वाई धन सी वन बराबर जीरो तथा ए टू एक्स धन बी टू वाई धन सी टू बराबर जीरो से करने पर, से करने पर, ठीक है। ये आपको लिखना है कि हम तुलना करेंगे किससे, व्यापक वर्ग समीकरण से। चलो हो गई तुलना। अब बस इतना लिखना बस है, बाकी फॉर्मेलिटी के लिए। बाकी आपको मैंने बताया ना कि ए वन जो होता है, ए वन का मान निकालेंगे, बी वन बराबर आप पहले से लिख लेना और सी वन लिख लेना। इसी तरीके से नीचे ए टू, ए वन के जस्ट नीचे ए टू, फिर बराबर का चिन्ह, बी वन के जस्ट नी, नीचे जो है वो बी टू लिखोगे आप, बराबर का चिन्ह लगाओगे, और सी वन के नीचे सी टू लिख के बराबर का चिन्ह लगा देना। अब देखो ए वन कितना है, ये पाँच, नीचे आ जाओ ए टू कितना दिख रहा है सात, ऊपर देखो बाई के साथ में कितना लिखा है माइनस चार, तो यहाँ पे लिख दो, और यहाँ देखो बाई के साथ में कितना लिख रहा है प्लस छः, तो छः ही लिख दो, प्लस माना जाता है। यहाँ देखो आठ बटे नौ माइनस नौ, तो यहाँ आठ आ जाएगा, यहाँ माइनस नौ आ जाएगा। समझ पा रहे हो ना। ये देखो ये सी वन है और ये सी टू है। तो इतना बताओ, इतना समझ आ गया। तो अब हम आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे कि इसके बटे ये करेंगे, मतलब हम पहले ए वन बटे ए टू निकालेंगे। तो चलिए अब हम यहाँ साइड में लिखेंगे कि ए वन बटे ए टू, तो वो कितना आएगा पाँच बटे सात आएगा। अब हम बी वन बटे बी टू निकाल देते हैं नीचे, तो बी वन बटे बी टू ये आएगा माइनस चार बटे छः, माइनस चार बटे छः। अब माइनस चार बटे छः है तो ये काट भी दो, दो, दो से काट रहे हैं ना, माइनस लगेगा पहले तो ज्यों का त्यों, और दो दूनी चार और दो तिया छः, तीन बार कट गया। ये दोनों बराबर नहीं है, आप देख सकते हैं ना कहाँ पाँच बटे सात और कहाँ माइनस बटे माइनस दो बटे तीन। तो लिखेंगे कि यहाँ पाँच बटे सात बराबर नहीं है माइनस दो बटे तीन के, मतलब ये दोनों बराबर नहीं है, तो इसलिए पाँच बटे सात मतलब ए वन बटे ए टू है, तो लिखेंगे इसलिए ए वन बटे ए टू बराबर नहीं है बी वन बटे बी टू के।
और जब ये शर्त आती है कि जैसे ही हमें पता चला कि ए वन बटे ए टू बराबर नहीं है बी वन बटे बी टू के, तो हम क्या कर सकते हैं, हम आगे बढ़ सकते हैं और यहाँ पे एक चीज बता सकते हैं कि जब ए वन बटे ए टू बराबर नहीं हो बी वन बटे बी टू, तब अद्वितीय हल होता है। सवाल में पूछा गया था ना, मैं सवाल बता देता हूँ। पूछा गया है कि रेखाएं प्रतिच्छेद करेंगी, समांतर होंगी या फिर संपाती होंगी। तो जब ए वन बटे ए टू बराबर नहीं हो बी वन बटे बी टू, तब रेखाएं प्रतिच्छेद ही तो करती हैं। तो बस लिख देना। तो यहाँ पे आपको लिखना है अद्वितीय हल होगा, अद्वितीय हल, और लिख देना कॉमा, रेखाएं प्रतिच्छेद करेंगी, रेखाएं प्रतिच्छेद करेंगी, जैसा कि आप ग्राफ में देख रहे हो। मतलब इस सवाल को करने का एक फायदा होता है कि हमें ग्राफ खींचना नहीं पड़ता और हम बता सकते हैं कि रेखाएं क्या करेंगी, प्रतिच्छेद करेंगी। दूर से देख के ही हम बता सकते हैं कि इसकी रेखाएं प्रतिच्छेद होंगी, और रेखाएं प्रतिच्छेद करेंगी तो संगत भी होंगी, तो संगत होंगी। तो ये तीन पॉइंट आपको पता चल जाएंगे। तो इस सवाल को हम इसलिए इस प्रकार से कर सकते हैं। तो ये हमें इतना ही बताना था कि रेखाएं अद्वितीय हल है। सबसे पहले तो हमें ये पता चल गया, देखो अद्वितीय हल है, ये है ना अद्वितीय हल। अद्वितीय हल के बाद रेखाएं प्रतिच्छेद करेंगी वो संगत होंगी। तो ये पहला हम यहाँ पे बस लाइन से बंद कर देंगे, हो गया। अब आपको नोट करना है तो आप इसको नोट कर सकते हो। तो हमने पहले सवाल में पता किया कि रेखाएं कैसी हैं, प्रतिच्छेद करेंगी, ना समांतर है ना संपाती है। चलो अब इसको नोट कर लो अच्छे से, वीडियो को पॉज करके आप नोट करते जाना इस तरीके से, ये देखो, ठीक है। चलो अब हम आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। दूसरा क्वेश्चन आप खुद से ट्राई करिएगा, नहीं बनेगा तो ही आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हो। एंड स्क्रीन पे आपको यहाँ पे प्लेलिस्ट दिख रही होगी तो उस पर क्लिक करके आप देख लेना, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Thank you.